हे एवरीवन, तो आज का ये Video हम इन दो सेलिब्रिटीज़ के साथ शुरू करेंगे। तो आप में से कईयों को ये पता होगा कि legendary music composer A.R Rehman ये पहले हिंदू थे और बाद में इन्होंने अपना religion चेंज किया था। और वही पॉपुलर एक्टर Dharmendra ने दूसरी शादी करने के लिए अपना religion चेंज किया था। तो अब इनसे जुड़े दो सवाल। पहला कि अगर A.R Rehman अरुणाचल प्रदेश के होते तो क्या ये इतने ईजीली अपने religion को चेंज कर पाते? और वही जैसे Dharmendra ने 1979 में इस्लाम religion को अपनाया था दूसरी शादी करने के लिए, वैसे ही क्या आप अभी के टाइम पे दूसरी शादी करने के लिए religion चेंज कर सकते हो? तो आज की इस Video में हम इन्हीं दो सवालों को डिस्कस करेंगे और इसके साथ ही Anti Conversion Law के बारे में भी समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Anti Conversion Law, इससे आप क्या समझते हैं कि कोई भी अपना religion चेंज नहीं कर सकता? नहीं, इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं होता है। Anti Conversion Law कभी भी वॉलंटरी कन्वर्जन्स पे बैन नहीं लगाता, यानी कि अगर आप खुद अपनी इच्छा से अपना religion चेंज कर रहे हो तो ये लॉ उस पर बैन नहीं लगाएगा। ये सिर्फ इनवॉलेंट्री या फोर्स्ड कन्वर्जन्स पे बैन लगाता है, जिसका मतलब कि इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि ये उन सभी लोगों को पनिश करता है जो किसी को मजबूर करे कि वो उनका religion अपनाए या फिर वो उनको प्रिवेंट करे कि वो किसी और religion में कन्वर्ट नहीं हो सकते। तो चलिए जानते हैं कि इंडिया में Anti Conversion Law आखिर आया कहाँ से। तो आज़ादी के पहले भी एंटी कन्वर्जन लॉज मौजूद थे जिन्हें princely states, specially Hindu princely states ने इंट्रोड्यूस किया था। और आज़ादी के बाद भी ये लॉज बनाए तो ज़रूर गए, लेकिन इनमें से कोई भी सक्सेसफुल नहीं हो पाया। तो पहले के जो एंटी कन्वर्जन लॉज होते थे ये ज़्यादातर हिंदू कम्युनिटी के लिए होते थे, ताकि कोई भी हिंदू अपना religion चेंज ना कर सके या कन्वर्ट ना हो सके। इंडिया में ब्रिटिश रूल के दौरान 1930 से 40 के बीच हिंदू प्रिंसली स्टेट्स ने रिलीजियस कन्वर्जन्स पे रोक लगाने के लिए कुछ लॉज को अडॉप्ट किया था। और ये लॉज इसलिए भी लाए गए ताकि हिंदूज़ की जो आइडेंटिटी है उसको बचा के रखा जा सके ब्रिटिश मिशनरीज के बीच में। क्या आपको पता है कि इंडिया में ऑलरेडी आठ ऐसे स्टेट्स हैं जहां पे Anti Conversion Law implemented है और अब जल्दी U.P. भी इस लिस्ट में शामिल होने वाला है। लेकिन यह anti conversion law all over India में क्यों लागू नहीं होता? क्योंकि इस पे लॉ बनाने का पावर सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट्स के पास है। तो प्रेजेंट सिचुएशन की अगर बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने Anti Conversion Law को सपोर्ट करते हुए इसे नेशनल लेवल पे लाने की बात की है। लेकिन अगर ये लॉ नेशनल लेवल पे आ जाता है तो क्या ये सेक्युलरिज्म का वायलेशन नहीं होगा? वेल, फिलहाल तो सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट्स के पास ही ये पावर है कि वो अपने स्टेट में Anti Conversion Law लाए या फिर नहीं। तो आखिर Anti Conversion Law को लेकर इतनी प्रॉब्लम्स क्यों आ रही थी और इसके डिसएडवांटेजेस क्या है?
वेल, कई लोगों का कहना है कि ये लॉ ज़्यादातर क्रिश्चियनिटी को टारगेट करता है, क्योंकि ऐसे एलिगेशंस है कि मैक्सिमम कोशिश ये हो रही कि लोग क्रिश्चियनिटी अपनाएं। 1980s में भी इस लॉ को मुस्लिम कम्युनिटी के अगेंस्ट माना गया था। सो पास्ट में कई इंडियन स्टेट्स ने फ्रीडम ऑफ रिलीजन बिल्स या फिर एंटी कन्वर्जन बिल्स पास किए थे, स्पेशली ताकि कोई भी क्रिश्चियनिटी को ना अपना सके। सो, इसलिए ये लॉ अब्यूज़ होने के रिस्क में है by communal forces. So freedom of religion और एंटी कन्वर्जन लॉज, इनमें से किसे ऑप्ट करना है इस पे लंबा डिबेट चल सकता है। तो सबसे पहला स्टेट जिसने anti conversion law implement किया था वो था उड़ीसा इन 1967। तो चलिए अब कुछ ऐसे इंसिडेंसेस डिस्कस करते हैं जिसके कारण ये एंटी कन्वर्जन की इशू इंडिया में आई। तो पहला केस है रेव स्टैनिस्लॉस का। इसमें सुप्रीम कोर्ट बेंच ने कहा था कि कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 25 फ्रीडम ऑफ रिलीजन के बारे में बात करता है कि कोई भी अपने मन से किसी भी रिलीजन को प्रोपगेट कर सकता। लेकिन कोर्ट ने इस केस में ये भी कहा कि प्रोपगेट रिलीजन का ये मतलब नहीं कि आपके पास राइट टू कन्वर्जन भी है, यानी कि आप किसी दूसरे पर्सन को अपने रिलीजन में कन्वर्ट नहीं कर सकते, आप उन्हें इंड्यूस नहीं कर सकते। सो कन्वर्ट होने के वैलिड रीजंस भी होने ही चाहिए, आप अपनी मर्जी से किसी और को कन्वर्ट नहीं करवा सकते हो। जैसे एक इंसिडेंट है सरला मुदगल केस का। इस केस में कोर्ट ने क्लियरली कहा था कि अगर कोई पर्सन हिंदू है और उसे सिर्फ एक से ज़्यादा शादी करने के मोटिव से अगर इस्लाम धर्म अपनाना है तो ये कन्वर्जन भी वैलिड नहीं होगा। अब यहाँ वो खुद से अपना रिलीजन चेंज कर रहा, किसी ने भी उसे रिस्ट्रिक्ट नहीं किया और ना ही कोई उसे मजबूर कर रहा है, लेकिन फिर भी ये कन्वर्जन इनवैलिड है क्योंकि जिस रिलीजन में वो कन्वर्ट हो रहा या जो रिलीजन वो चेंज कर रहा उसमें उसका कोई फेथ ही नहीं है, वो सिर्फ पॉलीगैमी प्रैक्टिस करने के लिए इस्लाम रिलीजन अपना रहा है। सो रिलीजन पे फेथ होना भी ज़रूरी ही है। बेसिकली सबको कन्वर्ट होने का राइट है, लेकिन जिस रिलीजन में आप कन्वर्ट हो रहे हो उसमें फेथ होना भी ज़रूरी है। पर आपके पास राइट नहीं है उन स्टेट्स में जहां Anti Conversion Law implemented है कि आप किसी को अपने रिलीजन में कन्वर्ट होने के लिए मजबूर करो या फिर prevent. Even United Nations Universal Declaration of Human Rights ने भी रिलीजियस कन्वर्जन को एक ह्यूमन राइट बताया है। तो देखा जाए तो anti conversion laws freedom of religion को वायलेट नहीं करते। हम सबके पास पूरा अधिकार है कि हम किसी भी रिलीजन को वॉलंटरीली या फिर अपनी इच्छा से चूज़ कर सके, अपना अच्छा बुरा देखते हुए।
तो मैंने आपसे वीडियो की स्टार्टिंग में दो क्वेश्चंस पूछे थे। पहला कि अगर A.R Rehman अरुणाचल प्रदेश के होते तो क्या वो इतनी ईजिली अपने religion को चेंज कर पाते? तो वेल इसका आंसर होता बिल्कुल कर पाते। क्यों? क्योंकि उनका जो कन्वर्जन था वो वॉलेंट्री था, उन्होंने अपनी इच्छा से अपना religion चेंज किया था। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश की बात क्यों की? वेल, अरुणाचल प्रदेश उन आठ स्टेट्स में से एक स्टेट है जहाँ पे ये Anti Conversion Law implemented है, इसलिए मैंने यहाँ अरुणाचल प्रदेश की बात की थी। तो मेरा दूसरा सवाल ये था कि जैसे Dharmendra ने दूसरी शादी करने के लिए अपना religion चेंज किया था, तो क्या वैसे ही आप अभी के टाइम पे अपना religion चेंज कर सकते हो? तो इसका जवाब ये होगा कि आप सिर्फ दूसरी शादी करने के लिए अपना religion चेंज नहीं कर सकते। जिस भी religion में आप कन्वर्ट हो रहे हो उस religion में आपका फेथ होना ज़रूरी है। तो अब हम बात करते हैं प्रोसीजर की, कि आप जो अपना religion कन्वर्ट करना चाहते हो इस कन्वर्जन का प्रोसीजर क्या होता है। तो वेल आपको कोर्ट में जाके डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या फिर कलेक्टर को थर्टी डेज़ का नोटिस देना पड़ता है कि आप अपना religion कन्वर्ट करना चाहते हो। तो इस थर्टी डेज़ नोटिस पीरियड के बाद जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होते हैं ये आपको या तो परमिशन ग्रांट करेंगे या तो फिर रिस्ट्रिक्शंस लगा देंगे। तो ये दोनों पावर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज़ के हाथों में ही होती है। लेकिन अक्सर इन मामलों में एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज़ के ज़रिए कई सारे इंटरफेरेंसेस भी देखे गए हैं। सो, आपको क्या लगता है कि ये जो Anti Conversion Law है या फिर फ्रीडम ऑफ religion लॉ, इसे नेशनल लेवल पे लाया जाए और क्या ये सीरियसली फ्रीडम ऑफ religion को वायलेट करता है, ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारा आज का ये Video पसंद आया हो। ऐसे ही और भी कई इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे जानकारियाँ पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और Family Law के कोर्स की जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। Thank you, bye bye.